Hello student, welcome to Success Mantra Education. मेरा नाम है राजेश कुमार और आज आप हमारा वीडियो का जो टॉपिक है वो है Standard Deviation and variance. Okay, तो ये मैं टॉपिक क्यों लेके आया हूँ, तो आज मैं जो आरआरबी के एनटीपीसी के फर्स्ट स्टेज के एग्ज़ाम हुए थे तो आज मैं उनको एनालाइज कर रहा था, तो मेरे को कुछ ऐसे चैप्टर मिले कि जो आपको, आप डेली रूटीन में आपके प्रैक्टिस में नहीं होते। लाइक मैं बात करूं कि जैसे आप SSC CGL की तैयारी कर रहे हो, bank पीओ की तैयारी कर रहे हो, तो ये जो चैप्टर होते हैं, ठीक है, ये उन बुकों में नहीं दिए जाते, तो आपको इनका कंसेप्ट भी पता नहीं होता, ठीक है। तो आप क्या करते हो, इन क्वेश्चनों को पेपर में छोड़ आते हो। जैसे कि मैंने यहाँ पे दो क्वेश्चन लिखे हुए हैं जो 16 अप्रैल 2016 को सेकंड शिफ्ट में आरआरबी के एनटीपीसी स्टेज 1 एग्जाम में पूछे गए थे, ठीक है। पढ़ने में डिफ़िकल्ट है क्वेश्चन, बट बिल्कुल ईजी है, आपको पेन और पेपर की भी ज़रूरत नहीं है इन दो क्वेश्चन करने के लिए। और ये एक ही एग्ज़ाम में पूछे गए थे, शाम वाली शिफ्ट के पेपर में एक ही एग्ज़ाम में ये दो क्वेश्चन पूछे गए थे, ठीक है। तो ये Standard Deviation और variance क्या होता है, ये जो स्टैटिक्स के सब्जेक्ट पढ़ते हैं जो स्टूडेंट, उनको कुछ ज़्यादा पता होगा क्योंकि वो ज़्यादा यूज़ करते हैं Standard Deviation और variance का। तो अगर मैं जनरली बात करूँ एक सेंटेंस में, फॉर एग्जांपल आपको कोई भी डाटा गिवन है ऑब्जर्वेशन का, लाइक उसमें 5-6 ऑब्जर्वेशन है, तो हर एक ऑब्जर्वेशन की वैल्यू अलग है, तो हर एक ऑब्जर्वेशन वेरी करती है, ठीक है। तो Standard Deviation में हम ये निकालते हैं कि एक वैल्यू मैक्सिमम और मिनिमम कितना वेरिएशन है हमारी दी गई वैल्यू के अंदर, ठीक है। तो चलिए डायरेक्ट क्वेश्चन लेता हूँ मैं, आपको थ्योरेटिकली बताने के बजाय, ठीक है, आपको जल्दी समझ आएगा, ठीक है। तो मैंने कुछ जो एक दो स्टेप पहले ही लिख के रख रखे हैं ताकि वीडियो ज़्यादा लंबा ना बने, क्योंकि आजकल बच्चे डिमांड करते हैं कि सर आप कंसेप्ट दो क्वेश्चन का समझाते हो बट वीडियो 20-20 25-25 मिनट का होता है, ठीक है। तो इसलिए मैंने पहले से 2 या 3 स्टेप लिख के रख रखे हैं Standard Deviation और वेरिएशन के, ठीक है। आपको आसानी से समझ आएंगे, आपने एट्थ क्लास में ये सब कुछ पढ़ रखा है, बस आपको रिवाइज़ करने की ज़रूरत है, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। Standard Deviation, Standard Deviation क्या होता है? Standard Deviation होता है आपका square root of variance, square root of variance. Latin word sigma से डिनोट करते हैं हम किसको? Standard Deviation को, Standard deviation को, ठीक है। और क्या होता है, सिग्मा किसके बराबर होता है, स्क्वायर रूट ऑफ variance के। क्लियर है। और ये variance क्या होता है, variance अगर मैं थ्योरेटिकली अगर मैं थ्योरेटिकली इसकी डेफिनेशन की बात करूँ तो the average of squared difference from the mean, average of squared difference from the mean. नहीं समझ आया तो चलिए क्वेश्चन मैं बताता हूँ। प्रैक्टिकली आपको दो सेकंड के अंदर ये समझ आएगा कि वेरिएशन क्या होता है, कैसे निकालते हैं। सपोज करो आपकी वैल्यू दी गई है, यहाँ लिखी है nine ten eleven seven thirteen, okay, और आपसे पेपर में पूछ लिया find the standard deviation of this value, ठीक है। तो मैंने आपके को आप क्या बताया है कि जो Standard Deviation होता है वो क्या होता है, स्क्वायर रूट ऑफ variance. तो सबसे पहले आपको variance निकालना पड़ेगा, जब आपकी variance की वैल्यू हो जाएगी तो Standard Deviation आपका ऑटोमेटिक निकल जाएगा। तो variance निकालने के लिए आपको पहला स्टेप क्या करना है, पहला स्टेप है कि जो आपको जितनी भी ऑब्जर्वेशन दी गई है आप सबसे पहले उनका मीन निकालोगे। मीन मतलब एवरेज, मैंने निकाल लिया, इनको जोड़ दिया, फिफ्टी आया। कितनी ऑब्जर्वेशन है, फाइव, एवरेज आ गया टेन। स्टेप वन क्लियर है, ठीक है। स्टेप टू पे आएंगे। स्टेप टू पे आपको क्या निकालना है, difference between values and mean values. मतलब कि ये जो आपको ऑब्जर्वेशन दी गई हैं इनमें जो वैल्यू है वो इस मीन वैल्यू से कितना वेरी कर रही है, ये आपको निकालना है। डिफरेंस निकाल लिया, नाइन में से टेन गया वन, टेन में से टेन गया जीरो, इलेवन में से टेन गया वन। क्लियर है। जो स्टेप थर्ड है, स्टेप थर्ड क्या है आपका, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। स्टेप थर्ड में आपको क्या करना है, ये जो आपका डिफरेंस आया है, ये जो आपका डिफरेंस आया है इसको आपको स्क्वायर कर देना है। इस डिफरेंस का आपको क्या कर देना है, स्क्वायर कर देना है और इनको आपस में ऐड कर देना है। यहाँ पे माइनस वन है, माइनस वन का स्क्वायर वन, ज़ीरो, ज़ीरो का स्क्वायर ज़ीरो, वन, वन का स्क्वायर वन, यहाँ माइनस थ्री है, माइनस थ्री का स्क्वायर नाइन, थ्री का स्क्वायर नाइन। क्लियर है। तो अगर मैं इनको जोड़ूंगा कितना आएगा, नौ और नौ अठारह और एक उन्नीस और एक बीस, डिवाइड बाय फाइव कितना आ गया आपका, फोर। ठीक है। तो आपने आपको क्या कर लेना है कि difference between the value and mean value जो आएगा उसका स्क्वायर करके उसका भी एवरेज निकाल लेना है। यहाँ तक कोई दिक्कत भाई, यहाँ तक कोई दिक्कत? ठीक है, I hope आपको यहाँ तक समझ आया होगा। ठीक है, तो हमारा स्टेप थर्ड में वैल्यू क्या आई है, फोर। ये आया है आपका वेरिएशन, वेरिएशन, वेरिएशन क्या आ गया, फोर। और variance क्या होता है, सॉरी वेरिएशन आ गया आपका फोर। और Standard Deviation क्या होता है आपका? स्क्वायर रूट ऑफ variance. तो सिग्मा क्या होगा आपका? Square root of variance, variance की वैल्यू क्या आई है आपकी? फोर। तो सिग्मा क्या आ गया आपका? टू। Standard Deviation कितना आ गया? टू। आई होप आपको ये समझ आया होगा। ठीक है, पहले क्या किया हमने, जो आपको वैल्यू दी गई थी उसका मीन निकाल लिया। सेकंड स्टेप हमने क्या किया कि जो आपकी वैल्यूज़ दी गई हैं वो मीन वैल्यू से कितना वेरी करती हैं, डिफरेंस निकाल लिया। थर्ड स्टेप हमने क्या किया, जो मीन वैल्यू और हमारी वैल्यूज़ के बीच का डिफरेंस आया है उसका स्क्वायर करके हमने उसकी एवरेज निकाल दी, और ये क्या आ गया आपका variance. और मैंने क्या बताया था शुरू में, Standard Deviation किसके बराबर होता है? स्क्वायर रूट ऑफ variance. तो फोर का स्क्वायर रूट क्या होगा? टू। टू आपका आंसर। क्लियर हो गया? ठीक है। तो अब एग्जाम में वो ये भी पूछता है, जैसे कि आपने सेकंड क्वेश्चन पढ़ा होगा जब मैं आपको क्वेश्चन दिखाया था शुरू में, उसमें क्या था कि ये पूछ रखा था दूसरे क्वेश्चन में कि what is the value of coefficient of variation, what is the value of coefficient of variation. तो कोफिशिएंट ऑफ वेरिएशन क्या होता है? कोफिशिएंट ऑफ वेरिएशन बस आप इतना समझ लीजिए कि वो आपसे ये पूछ रहा है coefficient of variation, coefficient of variation, भाई वो आपसे बस ये पूछ रहा है कि जो आपका Standard Deviation आया है, ठीक है, वो मीन वैल्यू का कितना प्रतिशत है। Standard Deviation क्या आया है? सिग्मा, मीन वैल्यू क्या निकाली थी? म्यू, कितना प्रतिशत है गुणा सौ। क्लियर है? क्लियर है ये फॉर्मूला? ठीक है। अब क्वेश्चन वो दो टाइप के देता है, स्टैंडर्ड और डेविएशन के अंदर। पहला आपको उसमें दे रखा होगा पॉपुलेशन, पॉपुलेशन वर्ड यूज़ करेगा वो। अगर वो पॉपुलेशन वर्ड यूज़ नहीं करेगा तो आपको क्वेश्चन ऐसे देगा कि लाइक फोर, मतलब कि कोई एक जू है, जू के अंदर मान लो चार गोरिल्लाज हैं, चार गोरिल्लाज की जो वजन है या फिर उनकी हाइट है, उनके आपको वैल्यूज़ दे देगा। ठीक है, तो वहाँ पे काउंटिंग हो गई ना, गोरिल्लाज कितने हैं? चार, तो क्या हो गया? पॉपुलेशन का क्वेश्चन हो गया। ठीक है, दूसरा केस होता है कि वो sample, ठीक है, कुछ ऑब्जर्वेशन के आपको sample देता है, गिवन लिख के देगा वो आपको क्वेश्चन के अंदर। ठीक है, तो उस केस में हम Standard Deviation जब आप sample की बात करेंगे तो Standard Deviation को हम एस लिखते हैं, ठीक है। और जो मीन होता है, मीन मतलब कि ये म्यू, उसमें हम मीन को एक्स बार लिखते हैं। ये आप एट्थ क्लास में सब पढ़ चुके हो, बस आप भूल गए हो, ठीक है, कि मीन को क्या लिखते हैं, एक्स बार। तो जब sample की बात हो तो उसमें भी coefficient of variation पूछ ले, उसमें क्या होगा, वही Standard Deviation क्या है एक्स, मीन क्या है एक्स बार गुणा सौ। क्लियर है? I hope आपको Standard Deviation और variance के बारे में पता चल गया होगा, ठीक है। तो आप अपनी तरफ से दो तीन वैल्यू लिख के प्रैक्टिस कीजिएगा, आसानी से आप कर लोगे, ठीक है। तो चलिए देखते हैं वो क्वेश्चन जो हमने शुरू में आपको दिखाए थे। देखिए कितने इजी क्वेश्चन है, आपको पेन कॉपी की भी ज़रूरत नहीं है, ठीक है। पहला क्वेश्चन है, if the standard deviation of population is six, what is the population variation. भाई मैंने आपको शुरू में ही बोल दिया था कि जो आपका Standard Deviation होता है वो स्क्वायर रूट किसका होता है, variance का। तो अब यहाँ से आपको क्या पूछ रहा है, वो variance पूछ रहा है, Standard Deviation दे दिया, तो variance का स्क्वायर रूट करके क्या आना चाहिए, सिक्स आना चाहिए, ठीक है। तो जाहिर सी बात है variance की वैल्यू क्या होगी, थर्टी सिक्स। पेन की भी ज़रूरत नहीं है आपको, सीधा टिक करना है थर्टी सिक्स, क्योंकि मैंने क्या बताया था, sigma square root of variance. Clear है, ठीक है। सेकंड क्वेश्चन देखिए, बहुत ईजी, इसमें भी आपको पेन कॉपी की ज़रूरत नहीं है अगर आपकी कैलकुलेशन फास्ट है, ठीक है। The mean of distribution is eighteen, standard deviation is seven, what is the value of coefficient of variation. मैंने क्या बोला था कि जब वो आपसे coefficient of variation पूछे, coefficient of variation पूछे तो वो क्या होता है, सिग्मा अपॉन म्यू, म्यू मतलब एवरेज और सिग्मा Standard Deviation. और जब sample के हो, sample दे रखा हो क्वेश्चन में, तब क्या होता है, S by X bar into hundred. S और सिग्मा दोनों Standard Deviation है, एक्स बार और म्यू दोनों क्या है, मीन है। क्लियर है? तो ये क्या हो गया, निकाल दो। आपका Standard Deviation कितना है, सेवन। Standard Deviation कितना है, सेवन। आपका मीन कितना है, एटीन और इंटू हंड्रेड। तो ये हो गया सात सौ बटे अठारह सौ, अठारह तीन चौवन, अठारह चौके बहत्तर, यानी कि तीन पे जाएगा। तो यानी कि हमारा पहला वैल्यू, पहला प्लेस पे क्या आएगा, थ्री आएगा। इसमें किसके पहले प्लेस पे थ्री है, डी पे, डी आंसर। I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा। तो गाइस प्लीज़ लाइक शेयर और अपने फ्रेंड के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा वीडियो, ताकि उनको भी पता हो सके कि Standard Deviation के क्वेश्चन भी R R B N T P C stage two exam के अंदर पूछे जाएंगे। इस वीडियो के बाद आपके दो नंबर तो पक्के हो गए एग्जाम के, स्टेज टू के R R B N T P C के, ठीक है। I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा। ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल को subscribe कीजिए guys. Thank you, stay tune.